हेलो स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो के अंदर जो हमें डिस्कस करना है वो हम डिस्कस करेंगे जो वेव ऑप्टिक चैप्टर, अ, जो polytechnic सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स का हमने शुरू किया है, तो उसके कुछ numerical problems हम इसमें डिस्कस करेंगे। और numerical problems डिस्कस करने से पहले जो इस पूरे चैप्टर के हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन में हेल्प लेते हैं फॉर्मूले की, वो हमने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। तो इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले जब न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पे हम आते हैं, एग्जाम की दृष्टि से देखते हैं, तो न्यूमेरिकल अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और उसमें अगर हम न्यूमेरिकल पोर्शन को देखते हैं तो अगर हम सही करते हैं तो पूरे पूरे मार्क्स भी हमें मिलते हैं। थ्योरी का जो क्वेश्चन होता है उसमें अगर हम देखें तो उतने हमें मार्क्स शायद ना मिले पूरे, चाहे हम उसमें कितना भी अच्छे से लिखें फिर भी मार्क्स कुछ कट जाते हैं। लेकिन जो हमारा डेरिवेशन का पोर्शन है या कुछ न्यूमेरिकल का पोर्शन है, अगर हम उसको करते हैं तो मैक्सिमम मार्क्स आने के वहाँ पर संभावना रहती है। तो मेरा सजेशन भी है और सबको कि आप लोग जो डेरिवेशन होते हैं, न्यूमेरिकल पोर्शंस होते हैं, उसकी तैयारी अच्छे से करें, जिससे थ्योरी पे याद करने का या थ्योरी, थ्योरेटिकल क्वेश्चन करने का, बड़ा बड़ा ज़्यादा लिखने का से बचा जा सके और, अ, मैक्सिमम मार्क्स वहाँ से गेन किए जा सके। तो चलिए इस पर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस देखते हैं और समझेंगे कि यहाँ पर कौन से फॉर्मूले से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन polytechnic के अंदर पूछे गए हैं। ये कॉम्पिटिशन्स की भी दृष्टि से अगर कोई हम देखें तो सबसे ज़्यादा कौन से फॉर्मूले से ऑप्टिक्स के अंदर पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल्स, उस पर हम यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से फॉर्मूले होंगे। एक तो लाइट की जो एनर्जी होती है इक्वल टू एच न्यू, इस पर क्वेश्चन होगा। और जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है lambda equal to H upon M V, इस पर ये इसका फॉर्मूला यहाँ पर देखेंगे न्यूमेरिकल्स। और साथ ही देखेंगे जो इंटरफेरेंस से संबंधित कुछ फॉर्मूले हैं, जो इंटेंसिटी का फॉर्मूला है एम्पलीट्यूड्स की टर्म में, जहाँ पर फाई एक यहाँ पर, अ, फेज डिफरेंस होता है और इंटेंसिटी की टर्म में ये एक्सप्रेशन ये होता है। साथ ही फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस में जो संबंध होता है उसका एक्सप्रेशन है, और इंटेंसिटी का रेशो और एम्पलीट्यूड के रेशो में जो यहाँ पर, अ, रिले-, जो रिलेशन है वो ये है। Path difference for N lambda for maximum intensity यानी कि ब्राइट फ्रिंज के लिए, और two N plus one lambda by two minimum intensity for dark fringes के लिए, N equal to zero one two three यहाँ पर हम लेते हैं। और डिफ्रैक्शन पे आते हैं। डिफ्रैक्शन में d sine theta equal to two N plus one lambda by two, ये सेकेंडरी मैक्सिमा की कंडीशन है, और d sine theta equal to N lambda for secondary minima की ये कंडीशन है, जो डिफ्रैक्शन फिनोमेना हमने वहाँ पर देखा था। डी यहाँ पर स्लिट विथ है, कहीं कहीं ई भी मान लेते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और यहाँ पर जो fringe width of the principal maxima है वो होगी यहाँ पर, अ, एक तरीके से, अ, W naught two D lambda upon small D, और एंगुलर विथ होगी थीटा इक्वल टू, जो सेंट्रल मैक्सिमा की है प्रिंसिपल मैक्सिमा की है, theta naught is equal to two lambda upon D होगी। साथ ही यहाँ पर एक फॉर्मूला और हम देख रहे हैं कि जो फ्रिंज की चौड़ाई होती है वो capital D lambda upon small D भी होती है। ये वाला फॉर्मूला भी काफ़ी न्यूमेरिकल के लिए, अ, ये हेल्पफुल होता है। और उसके बाद देखते हैं कि जो ब्रिस्टर्स लॉ होता है M equal to ten I P, इस पर भी कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, और इसमें एक रिलेशन होता है angle of refract, refraction I P plus, plus में I B is equal to ninety, और एक मेलस लॉ है I equal to I naught cos square theta. तो ये कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करने के लिए, और जो Wave Optics है, उसके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस है, फॉर्म-, फॉर्मूले यहाँ पर हैं, इसकी हेल्प से हम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करेंगे।
तो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को करने से पहले हमें ये फॉर्मूले बिल्कुल हमारे दिमाग में होने चाहिए। अगर हमें फॉर्मूला याद होता है तो ही हम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस वहाँ पर कर सकते हैं। अगर फॉर्मूला याद नहीं आएगा तो हम वहाँ पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक पेज पे सारे न्यूमेरिकल्स लिख लें और उनको अच्छे से याद कर लें। तो चलिए यहाँ पर हम क्वेश्चंस लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, a light beam of wavelength 5500 angstrom is emitting from a lamp, calculate the frequency and energy of a photon. एक यहाँ पर क्वेश्चन है जिसके अंदर हमें एक लैंप दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन की अगर बात करें तो यहाँ पर इसमें दिया हुआ है कि एक लैम्डा हमें जो लाइट है, एक लैंप है, एक लैंप यहाँ पर है, उससे लाइट ये निकल रही है और उसकी वेवलेंथ हमें दी हुई है। वेवलेंथ यहाँ पर है ये पचपन सौ एंगस्ट्रॉम यहाँ पर दी हुई है। एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है कि इसको हम मीटर में भी चेंज कर सकते हैं कि पचपन सौ गुना इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर यहाँ पर हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसने कहा है कि calculate the frequency and energy of a photon. तो अब हमें देखना है कि जो भी हमने यहाँ पर एक जो फॉर्मूले हमने यहाँ पर लिखे हैं, अब इसमें से कौन सा फॉर्मूला हमें यहाँ पर अप्लाई करना होगा जिससे हम ये वाला जो इसकी एनर्जी इसने पूछी है, एक तो हमें इसकी एनर्जी निकालनी है और एक इसकी हमें फ्रिक्वेंसी यहाँ से निकालनी है। न्यू लाइट की जो फ्रिक्वेंसी है वो न्यू मान लेते हैं। तो ये दो चीज़ हमें यहाँ से कैलकुलेट करनी है। उसके लिए हम इन फॉर्मूले पे जाते हैं। तो एक तो energy equal to H nu होता है और जो इसकी वेवलेंथ, जो इसकी फ्रिक्वेंसी है वो यहाँ से इसकी न्यू भी निकाली जा सकती है अगर हमें एनर्जी यहाँ से पता चल जाती है तो। तो चलिए पहले जो इसकी फ्रिक्वेंसी है उसको कह लेते हैं, क्योंकि ई इजकल टू क्या है, अभी हमारा ऊपर वाला फॉर्मूला इसमें लगेगा E is equal to H nu, और न्यू इक्वल टू क्या होता है C upon lambda, H C upon lambda यहाँ पर आ जाएगा। और एच यहाँ पर है प्लांक, एच एक तरीके से प्लांक कांस्टेंट है यहाँ पर ये, और जिसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten की power minus thirty four joule second इसकी वैल्यू होती है। और सी यहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट है, इसकी वैल्यू थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होती है। और अपॉन में लैम्डा, ये वाला लैम्डा हम यहाँ पर यूज़ करेंगे पचपन सौ और इंटू टेन की पावर माइनस में टेन मीटर यहाँ से इसको हम हल करेंगे और यहाँ से फिर हम एक तरीके से इसकी एनर्जी जो जूल में आएगी उसको हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा मैथमेटिक्स है, तो इस तरह का क्वेश्चन हम इस तरह हल कर सकते हैं। साथ ही इसमें पूछा है कि इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी होगी, ये वाली फ्रिक्वेंसी जब एनर्जी हमारे पास आ जाएगी तो E is equal to H nu हम कर सकते हैं। तो फिर से यहाँ पर ये निकाला जा सकता है, जो एच प्लांक कांस्टेंट है जो ये वैल्यू है, और न्यू यहाँ पर जो यहाँ से निकालेंगे हम फ्रिक्वेंसी वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ से हम जो यहाँ से एनर्जी तो ये आएगी और यहाँ से फ्रिक्वेंसी हम निकालेंगे, और फ्रिक्वेंसी का क्या होगा यहाँ से ये nu is equal to E upon में यहाँ से एच निकल जाएगा यहाँ से। तो ये हर्ट्स में इसकी फ्रिक्वेंसी निकल के आती है। तो इस तरह से हम इसकी फ्रिक्वेंसी यहाँ से फाइंड कर सकते हैं।
तो न्यू न्यू को हम दूसरे तरीके से और निकाल सकते हैं। न्यू is equal to क्या होता है, सी अपॉन लैम्डा होता है। तो यहाँ से भी इसको फाइंड किया जा सकता है। इतना हम काम अगर ना करें तो E is equal to H nu energy निकाल लेंगे और न्यू यहाँ से सी अपॉन लैम्डा यहाँ से निकाली जा सकती है सीधी सीधी। सी स्पीड ऑफ लाइट है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड और लैम्डा यहाँ से पुट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये क्वेश्चन किया जा सकता है। चलिए सेकंड क्वेश्चन समझते हैं। सेकंड क्वेश्चन में है, a body of mass 200 gram is moving with speed of forty metre per second, determine the de Broglie wavelength of a body. कोई बॉडी है जिसका मास हमें दिया हुआ है, एक बॉडी है, क्वेश्चन नंबर ये 2 की हम देख रहे हैं। तो एक बॉडी है जिसका मास 200 ग्राम यहाँ पर दिया हुआ है, इसको केजी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, 200 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री के जी में इसको कन्वर्ट किया जा सकता है। और साथ में इसका दिया हुआ है कि, अ, स्पीड इसकी दी हुई है, जो स्पीड है v is equal to forty metre per second इसका दिया हुआ है। तो उसने पूछा है कि इसकी जो वेवलेंथ है लैम्डा, अगर ये पार्टिकल इतनी स्पीड से चल रहा है तो उसकी वेवलेंथ क्या होगी। ये डी ब्रोगली कंसेप्ट पे आधारित है। डी ब्रोगली ने कहा था कि अगर कोई मटेरियल पार्टिकल है और उसके अंदर स्पीड है तो वहाँ पर भी वेवलेंथ होगी, क्योंकि कोई भी पार्टिकल है वो ड्यूअल नेचर रखेगा, wave as well as particle. तो यहाँ से इसकी वेवलेंथ हम निकाल सकते हैं और वेवलेंथ का फॉर्मूला होगा lambda is equal to H upon M V. H is यहाँ पर क्या है, प्लांक कांस्टेंट है, और M mass of the body, V speed of the body. तो यहाँ से six point six seven into ten की power minus thirty four joule second, ये इसकी वैल्यू एम कैश में लेंगे, और मास इसका टू हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री के जी में हो जाएगा, और यहाँ से फोर्टी मीटर पर सेकेंड ये यहाँ से इसको रखेंगे, और जो भी यहाँ से आएगा उसको हम मीटर में इसकी वेवलेंथ फाइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से ये क्वेश्चन किया जा सकता है। तो बढ़ते हैं अगर तीसरे क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन है determine the nature and distance of the object from the convex lens of a focal length 20 centimetre if image formed is real. एक पार्ट दिया हुआ है कि अगर उसकी इमेज जो बन रही है वो रियल है एंड 3 टाइम्स है, और फिर वर्चुअल है अगर 3 टाइम्स है। तो एक कॉन्वेक्स लेंस दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर अगर हम यहाँ पर 3 की बात करें तो एक कॉन्वेक्स लेंस यहाँ पर दिया हुआ है और इसमें कहा है कि उसकी जो लेंस की जो फोकल लेंथ है, कॉन्वेक्स लेंस है, और जो उसकी फोकल लेंथ यहाँ पर दी हुई है वो 20 सेंटीमीटर दी हुई है। और हम जानते हैं जो कॉन्वेक्स लेंस होता है उसकी जो वेवलेंथ यहाँ पर दी है ये 20 सेंटीमीटर इसकी वेवलेंथ यहाँ पर दी हुई है, सॉरी जो फोकल लेंथ है वो यहाँ पर इसकी दी हुई है। और साथ ही उसने पूछा है कि हमें जो करना है कि उसकी डिस्टेंस बतानी है, हमें यू बताना है और साथ ही वी भी बताना है कि इस ऑब्जेक्ट की जो अगर उसकी फोकल लेंथ इतनी है और उसकी नेचर हमें बताया है। पहला नेचर इसमें क्या बताया उसने कि जो इमेज बन रही है वो रियल बन रही है और थ्री टाइम्स बन रही है, तीन गुना बन रही है। जब ये केस ऐसा आता है तो यहाँ पर जो उसका मैग्नीफिकेशन होता है, मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला हमने शायद इसमें नहीं दिया है, लेंस का भी शायद नहीं दिया है, तो मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला होता है एच टू अपॉन में एच वन ये होता है, या we upon में यू होता है। और जो लेंस का फॉर्मूला होता है one upon F equal to one upon में V minus one upon U भी होता है, तो ये भी होता है। तो यहाँ पर अगर ये इस तरह से दिया हुआ है तो यहाँ पर जो मैग्नीफिकेशन होता है वो एक तरीके का नेगेटिव होता है, नेगेटिव, और जो इसकी वैल्यू होती है वो माइनस में एच टू अपॉन में एच वन यहाँ पर होगी, या इसको कहते हैं हम we upon में यू होगी। तो जब इसको यहाँ से रखेंगे और ये दिया हुआ है कितना, थ्री टाइम्स यहाँ पर दिया हुआ है, तो थ्री टाइम्स ये थ्री टाइम्स यहाँ पर मैग्नीफिकेशन थ्री टाइम्स दिया हुआ है, तो v is equal to यहाँ से देखते हैं तो ये माइनस आ जाएगा एक तरीके से, ये इसको यहाँ रखेंगे तो ये माइनस निगेटिव हो मतलब माइनस ही होगा, तो v equal to minus three U यहाँ से ये निकल के आएगा। तो ये यहाँ से निकल के आता है। और जो इसका हम फॉर्मूला ये लेंस वाला ये वाला अप्लाई करेंगे तो वहाँ से v भी हम फाइंड कर सकते हैं, इसके टर्म में आ जाएगा। तो यहाँ से वन अपॉन ट्वेंटी, क्योंकि ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, और यहाँ पर वन अपॉन we का मतलब माइनस थ्री you और माइनस वन अपॉन में यू। तो यहाँ से हम यू की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, और जब यू की वैल्यू आ जाएगी तो इसी वजह से फिर हम यहाँ से इस वाली इक्वेशन में रख के v की वैल्यू भी यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो इस तरह का ये क्वेश्चन है। सेकंड में इसमें जो बी पार्ट जो इसका दिया हुआ है, उन्होंने कहा कि इस बार इमेज जो है वो वर्चुअल है और थ्री टाइम्स है, वर्चुअल है और थ्री टाइम्स है। वर्चुअल का मतलब क्या है कि, और रियल का मतलब क्या हुआ कि इमेज जो कहीं इधर बने, अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा हुआ है तो ये, तो ये और ये, तो ये है रियल बनेगी। और वर्चुअल का मतलब है कि इमेज कहीं यहीं पर बनेगी और थ्री टाइम्स बनेगी। तो इस केस में जो मैग्नीफिकेशन होता है यहाँ पर वो प्लस पॉजिटिव होता है और ये पॉजिटिव थ्री होगा। तो फिर से वही चीज़ अप्लाई करेंगे हम, ये वाला फॉर्मूला भी अप्लाई करेंगे और वहाँ से हम उसका वी और यू निकाल सकते हैं। हम बता सकते हैं कि बॉडी को, ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें और उसकी इमेज कितनी दूरी पर बनेगी। तो ये चीज़ें इसमें कैलकुलेट करनी थी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन समझते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, two light waves same of same frequency have their amplitudes in the ratio of one is to six. Find the ratio of the maximum and minimum intensity of light in interference pattern. ये इंटरफेरेंस पे आधारित है और उसमें जो उनके एम्पलीट्यूड, क्वेश्चन नंबर ये एक तरीके से फोर है, तो उसमें दिया हुआ है कि जो उसके एम्पलीट्यूड में दो कोहेरेंट वेव्स हैं और उनके एम्पलीट्यूड का जो रेशो दिया हुआ है वो one upon six, one is to six दिया हुआ है, जो इंटरफेरेंस फिनोमिना होता है। इंटरफेरेंस फिनोमिना क्या होता है कि जो सोर्स से लाइट जाती है, फिर यहाँ पर डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हम करते हैं और यहाँ पर स्क्रीन पर हमें bright dark bright dark fringes यहाँ पर मिलती हैं। एक वेव यहाँ से और दिखाते हैं, एक यहाँ पर दिखाते हैं, तो इनमें इंटरफेरेंस यहाँ पर होता है। तो जो इसमें और इसके एम्पलीट्यूड में रेशो है वो ये है। तो यहाँ पर जो इनकी इंटेंसिटी, जो यहाँ पर जो इंटेंसिटी में अनुपात होगा वो क्या होगा, यानी कि जो यहाँ पर डार्क ब्राइट फ्रिंज बनेगी उनकी इंटेंसिटी का रेशो वहाँ पर क्या होगा। तो इंटेंसिटी वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। और मैक्सिमम कब होगा, जब ये फाई जीरो हो जाए, और मिनिमम कब होगा, जब ये फाई एक सौ अस्सी यहाँ पर हो जाए, तब ये मिनिमम इंटेंसिटी होगी। तो इस तरह से हम यहाँ पर मैक्सिमम और मिनिमम निकाल सकते हैं। अगर इंटेंसिटी मैक्सिमम की बात करें तो यहाँ पर फाई जो होगा वो जीरो डिग्री होगा, इस दोनों वेव्स में जो फेज डिफरेंस होगा वो जीरो होगा। तो यहाँ पर अगर उसमें हम पुट कर दें कोस जीरो जीरो होगा, तो ये बन सकता है ए वन प्लस में ए टू का होल स्क्वायर बन सकता है। और जो मिनिमम इंटेंसिटी होगी वो कब होगी, स्क्रीन पे जो यहाँ पर पर्दा पे लगा हुआ है उस पर मिनिमम इंटेंसिटी कब आएगी, जब दोनों वेव्स के बीच में फेज कैसा हो, आउट ऑफ फेज हो, यानी कि वन एट्टी का फेज हो, तो उसमें रखेंगे वहाँ पर, तो वहाँ पर देखेंगे one A one minus A two का होल स्क्वायर निकल के आएगा। तो ये आता है यहाँ से निकल के, और हमें रेशो तो ये पता हुआ यहाँ पर है, तो इनका दोनों का हम रेशो यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। आई मैक्सिमम अपॉन में यहाँ पर आई मिनिमम, ये यहाँ से फाइंड किया जा सकता है। और यहाँ से हम ए वन कॉमन ले लेंगे दोनों तरफ से, तो वन प्लस में यहाँ से या ए टू कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ से ये बन के आएगा ए, ए वन अपॉन में ए टू प्लस वन का होल स्क्वायर, इसको ऐसे लिखा जा सकता है, और ए वन अपॉन में ए टू माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये रेशो यहाँ पर मिल गया हमें वन is to six, यहाँ पर रखेंगे, उसको हल करेंगे तो जो भी यहाँ से आंसर आता है उसका रेशो हम यहाँ से फाइंड किया जा सकता है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन किया जा सकता है। और चलिए जो इसका फिफ्थ क्वेश्चन है उसको समझ लेते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, a monochromatic light of wavelength 5800 angstrom is used in double slit experiment. Double slit experiment का मतलब है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की बात कर रहे हैं और इंटरफेरेंस का ही ये क्वेश्चन आ रहा है। The separation between two slits is 1 mm and screen is placed at a distance of 1 metre from the slit. Calculate the fringe width. तो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट अभी जैसा हमने डिस्कस किया था कि ये सोर्स यहाँ से लाइट यहाँ से जाएगी, दो स्लिट हमें बनानी पड़ेंगी और यहाँ से फिर ये सेकेंडरी सोर्स का काम करेंगे और यहाँ से जो लाइट जाएगी वो कहीं स्क्रीन पे उनमें एक तरीके का सुपर पोजिशन के बाद यहाँ पर इंटेंसिटी मैक्सिमम या मिनिमम आएगी। तो यहाँ पर जो स्लिट की डिस्टेंस होती है बीच में उसको हम यहाँ स्लिट की स्लिट विड्थ कहते हैं। ये दो स्लिट के बीच का डिस्टेंस होता है और कैपिटल डी जो यहाँ पर मानते हैं वो हम एक तरीके से स्लिट और पर्दे के बीच की डिस्टेंस मानते हैं। जो लाइट हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं मान लेते हैं उसकी जो वेवलेंथ होती है वो लैम्डा होती है। तो स्लिट विड्थ यहाँ पर जो bright dark bright dark fringe बनेगी तो दो फ्रिंजों के बीच में, चाहे वो ब्राइट की दो फ्रिंज हो चाहे वो डार्क की दो फ्रिंज हो, उनके बीच का जो, अ, फ्रिंज विड्थ होती है उसका फॉर्मूला ये वाला होता है। तो फ्रिंज विड्थ हमें यहाँ से कैलकुलेट करनी है कि W is equal to capital D lambda upon में स्मॉल डी। कैपिटल डी यहाँ पर दिया हुआ है और कैपिटल डी जो इसमें दिया हुआ है वो वन मीटर है, एक तरीके का वन मीटर है, और लैम्डा यहाँ पर दिया हुआ है फाइव एट जीरो जीरो एंगस्ट्रॉम है, तो टेन की पावर माइनस टेन कर लेते हैं, मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। अपॉन में स्मॉल डी, स्मॉल डी यहाँ पर जो दिया हुआ है वो दिया है यहाँ पर, अ, one M M. One M M का क्या मतलब हो गया कि इसको हम मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं, टेन की पावर माइनस थ्री इतने मीटर हो गया। अब जो यहाँ से फ्रिंज विड्थ आएगी वो मीटर में निकल के आएगी और उसे अपने हिसाब से हम सेंटीमीटर, एम एम या कुछ भी हम कर सकते हैं। तो स्लिट के बीच की डिस्टेंस हम इस वाले फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। चलिए जो सिक्स क्वेश्चन है आज का उसको डिस्कस करते हैं। छठे क्वेश्चन में दिया हुआ है two coherent source have intensities of I and four I, determine the resultant intensity of the screen when phase difference is zero and pi. उसने कहा है कि इंटेंसिटी फिर से वही यही फॉर्मूला इसके लिए लगेगा कि जो यहाँ पर एक इंटेंसिटी उन्होंने दी है आई और दूसरी दी है उन्होंने एक तरीके से I one जो है यहाँ पर आई है और आई टू जो यहाँ पर दिया हुआ है वो फोर आई यहाँ पर दिया हुआ है। और उन्होंने कहा है कि जब फेज डिफरेंस जीरो डिग्री हो, जब यहाँ पर पाई हो, तब यहाँ पर जो इंटेंसिटी होगी स्क्रीन पे वो कितनी होगी, जो स्क्रीन पर हमारी bright dark bright dark fringe बनाएगी तो वो कितनी होगी। फॉर्मूला ये लगेगा I one plus में आई टू और प्लस में टू अंडर रूट में यहाँ से I one I two cos phi. तो ये यहाँ पे लगेगा, जब जीरो डिग्री होगा तो यहाँ से ये बन जाएगा एक तरीके से, आ, I one plus में आई टू माइनस टू अंडर, एक तरीके के जीरो तो वन हो जाएगा, टू अंडर रूट में two I one I two. तो यहाँ से इसकी इंटेंसिटी निकाल सकते हैं एक तरीके की, और जो आई की ही टर्म में यहाँ से आएगी निकल के, और जो आएगी यहाँ से हम देखते हैं कि ये नाइन आई यहाँ से निकल के आएगी। दूसरा, जब ये फेज डिफरेंस पाई का हो तब वहाँ से हम देखते हैं कि ये माइनस यहाँ से हो जाएगा और ये जो निकल के आएगा यहाँ से ये आई निकल के आएगा, ये मैक्सिमम इंटेंसिटी आएगी और यहाँ पर ये मिनिमम इंटेंसिटी निकल के यहाँ से आती है। तो इस तरह का क्वेश्चन हम अगर हमें फॉर्मूला याद है तो बहुत ही ईजी होता है करना। बस ये है कि हमें जो क्वेश्चन है उसको पूरा पढ़ना है और समझना है और फिर कौन सा फॉर्मूला हमें लगाना है उस पर हमें आ, आ, लगाना आना चाहिए। चलिए सातवां क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सातवां क्वेश्चन है, if the width of the slit is zero point two M M and wavelength is five six zero zero angstrom, calculate the angular width of the central maxima. यहाँ पर नाम दिया है सेंट्रल मैक्सिमा, और जब सेंट्रल मैक्सिमा की बात आती है तो हमें कहीं ना कहीं डिफ्रैक्शन पे जाना पड़ता है, क्योंकि सेंट्रल मैक्सिमा की उसने पूछा है width of the central maxima, और ये भी पूछा उसने angular width of the singular central maxima. तो angular width of the central maxima के लिए ये है theta naught is equal to two lambda upon D. तो ये फॉर्मूला यहाँ पर इस्तेमाल होगा कि जो हमारा डिफ्रैक्शन में जो इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व यहाँ वहाँ पर बनता है तो वो सेंटर में हम देखते हैं कि उसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर ये सेंट्रल मैक्सिमा होता है और उसके बाद ये सेकेंडरी मैक्सिमा यहाँ पर होते हैं। तो यहाँ से जो इसकी चौड़ाई है एंगुलर जो यहाँ से ये थीटा होता है एंगुलर वाला ये वाला, तो एंगुलर विड्थ हमें यहाँ से फाइंड करनी है। और उसके लिए जो फॉर्मूला होगा वो होगा theta naught is equal to two lambda upon small d. तो यहाँ से टू लैम्डा यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर five six zero zero, five six zero zero angstrom यहाँ पर दिया हुआ है और इसको हम मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं टेन की पावर माइनस टेन से मल्टीप्लाई करके। और डी यहाँ पर दिया हुआ है जीरो पॉइंट टू एम एम, तो जीरो पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने में हमें यूनिट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। कहीं सेंटीमीटर दे दिया, कहीं मीटर दे दिया, कहीं कुछ दे दिया, तो हमें एक जैसी यूनिट करनी पड़ती है, तभी हमारा आंसर ठीक आ पाएगा। तो इस तरह से यहाँ से हम जो ये आंसर इसका आएगा वो रेडियन में यहाँ से निकल के आएगा, क्योंकि ये एंगल है और एंगल है तो इसकी यूनिट हम रेडियन में यहाँ पर लिखेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन हम अगर हमें फॉर्मूला पता है तो हम कर सकते हैं। चलिए आठवां क्वेश्चन समझते हैं। Refractive index of glass is 1.5. What is the speed of light in glass? Speed of light in vacuum is 3 into 10 की पावर 8 मीटर पर सेकंड। लाइट है, मान लेते हैं ये है लाइट है, और जब ये लाइट एयर से ग्लास में जाती है तो यहाँ पर जो एयर में सी होती है और यहाँ पर दूसरे माध्यम में अगर जाएगी तो उसकी स्पीड पे फ़र्क पड़ता है। और उसने पूछा कि अगर यहाँ पर ये जो एयर में स्पीड है वो होती है, हम जानते हैं थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड होती है, तो यहाँ पर ये क्या होगी अगर जो ये माध्यम हमने यहाँ पर यूज़ किया है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 अगर यहाँ पर है तो गिलास का, तो आ, तब यहाँ पर जो गिलास के अंदर जो स्पीड होगी, अब माध्यम कोई भी हो सकता है, पानी हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गिलास हो सकता है, तो उसके अंदर जो लाइट एंटर करती है तो उसकी वैल्यू स्पीड जो होती है वो पहले से जो उसकी मैक्सिमम स्पीड थी उतनी रहती है, बल्कि कम हो जाती है। जब किसी मीडियम में चलती है तो इस लाइट की स्पीड कम हो जाती है। और वो किस फॉर्मूले से कम होती है, वो होती है एक तरीके से आ, शायद हमने यहाँ पर नहीं लिखा है, तो वो होता है mu is equal to C upon V. तो ये फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ होगा। तो यहाँ पर mu is equal to C upon में वी और v is equal to mu V क्या है उस मीडियम में ग्लास के अंदर है, तो सी अपॉन में म्यू। तो सी क्या है यहाँ पर थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड है और यहाँ पर जो म्यू है वन पॉइंट फाइव है। तो एक तरीके से उसकी जो स्पीड निकल के आती है वो थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड निकल के आती है, तो कम हो जाती है जब किसी मीडियम में वो लाइट चलती है। तो, तो ये क्वेश्चन इस तरह से हम कर सकते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं इसका क्या है। Polarized light of intensity I naught falls on a Polaroid whose transmission axis makes an angle of 30 degree with the incident vibration. Find the intensity of light इमर्जिंग आउट ऑफ पोलरॉइड। अब ये क्वेश्चन कहाँ, कहाँ से निकल के आता है? एक तरीके से मेलस लॉ से निकल के आता है, और मेलस लॉ कहीं ना कहीं ये वाला होता है। तो ये मेलस लॉ से क्या है कि अगर कोई लाइट, जब कोई हम कहें कि ये जो हमारी अनपोलराइज लाइट है, जब किसी पोलराइजर से या पोलरॉइड से पास होती है तो वो उसको प्लेन पोलराइज लाइट कर देता है। और जब ये प्लेन पोलराइज लाइट फिर से आ, किसी पोलराइजर से पास होती है या पोलरॉइड से पास होती है, तब यहाँ पर जो इसकी इंटेंसिटी है वो, जो इंटेंसिटी है वो क्या होगी। तो यहाँ जो इंटेंसिटी है वो आई नॉट है। जब ये इस वाले सेकंड पोलर, पोलरॉइड से पास होती है तो यहाँ पर उसकी इंटेंसिटी क्या होती है वो हमें यहाँ पर फाइंड करनी है। जबकि जो ये वाइब्रेशंस हैं और इसका जो एक्सिस ऑफ ट्रांसमिशन है उसके बीच का जो एंगल यहाँ पर दिया हुआ है थीटा, वो यहाँ पर दिया हुआ है थर्टी डिग्री। तो अब इंटेंसिटी क्या होगी, तो ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर हम लगाएंगे, मेलस लॉ यहाँ पर ये लगेगा। तो I is equal to I naught cos square theta यहाँ पर होगा। तो I naught is the maximum intensity है और कॉस स्क्वायर थीटा का मतलब क्या हुआ, कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री, और कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ से I naught into three by four यहाँ से हो जाएगा। तो ये इंटेंसिटी आई नॉट की मैक्सिमम इंटेंसिटी के टर्म में यहाँ से निकल के आती है। तो इस तरह से क्वेश्चन मेलस लॉ, और इस मेलस लॉ पे क्वेश्चन कॉम्पिटिशन्स की दृष्टि से भी या पॉलिटेक्निक में या ग्रेजुएशन में भी काफ़ी ये जो मेलस लॉ है, मेलस लॉ और ब्रेस्टर्स लॉ, ये कुछ फॉर्मूले ऐसे हैं जो बहुत बार वहाँ पर पूछे जाते हैं। और एक ये जो इंटेंसिटी वाला है, यहाँ पर क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, तो हमें इस पे और इसके न्यूमेरिकल्स जो हैं उस पे ज़्यादा फोकस करना है। इंटेंसिटी के कि जब वो एम्पलीट्यूड में रेशो दे दे तो मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी पूछे, उसका रेशो निकाले तो, और ये मेलस लॉ और ब्रेस्टर्स लॉ पे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर हमें ज़्यादा काम करना है। तो चलिए दसवां जो क्वेश्चन है, इसका लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। Refractive index of a glass is slab is 1.5. When a beam of light is incident on a slab, uh, refracted light become uh, इसने कहा है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है किसी ग्लास का वो 1.5 है, and when a beam of light is incident on a slab then refracted light become perpendicular to the reflected light. और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो एंगल है, एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है, वो हमें यहाँ पर फाइंड करना है। एक तरीके से ये ब्रिस्टर्स लॉ पर आधारित है क्वेश्चन। उसने कहा है कि जो लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में यहाँ पर जाती है तो यहाँ से जो एंगल ये आई है और यहाँ से जो लाइट रिफ्लेक्ट हुई है और जो रिफ्रैक्ट हुई है उनके बीच का एंगल यहाँ पर 90 हो जाता है। इसका मतलब यहाँ पर जो ये परफेक्टली जो पोलराइज्ड हो जाती है, जो ब्रिस्टर्स लॉ होता है। तो यहाँ पर दो फॉर्मूले लगते हैं, एक तो mu is equal to tan I P होता है, टेन I P, I P यहाँ पर क्या है, this is the angle of polarising angle इसको हम बोलते हैं। तो ये I P यहाँ पर ये हो जाता है, तो और यहाँ पर जो ये होगा ये आर होगा, this is the angle of refraction. तो एक तो हमें आर यहाँ से निकालना है और एक हमें I P यहाँ से निकालना है। I P हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्योंकि म्यू हमें पता है, तो tan I P is equal to mu क्या 1.5 है, या I P यहाँ से क्या निकल जाएगा, टेन इनवर्स करके निकलेगा 1.5। इसकी वैल्यू कभी-कभी क्वेश्चन में दी रहती है, अगर नहीं देते हैं तो इसको हम ऐसे भी छोड़ देते हैं, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन में हम देखते हैं कि ये जो वैल्यू होती है ये दी होती है, तो वहाँ पर इसको पुट कर सकते हैं। और जब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की बात करें आर की, तो वहाँ से हम जानते हैं कि जो I P plus are होता है वो 90 होता है, ये वाला जो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो ऐसे R is equal to 90 minus I P जो भी आएगा, अगर ये बुक में दिया हुआ जो भी आएगा वो रख सकते हैं, नहीं तो सीधा सीधा इसी के टर्म में भी हम आंसर दे सकते हैं। तो इस तरह से जो वेव ऑप्टिक्स हमने अभी तक डिस्कस की है इस चैप्टर के अंदर, तो इससे संबंधित न्यूमेरिकल्स हम ऐसे ऐसे आते हैं। डिफ्रैक्शन से संबंधित न्यूमेरिकल्स कम आते हैं, लेकिन ज़्यादा जो आते हैं इंटरफेरेंस से और मेलस लॉ और ब्रिस्टर्स लॉ पे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो हम लोग हमें क्या करना है, इन पे ज़्यादा काम करना है। और आगे जो हम चैप्टर शुरू करने वाले हैं वो इलेक्ट्रोस्टैटिक का चैप्टर शुरू करेंगे। तो आज हम इतने रखेंगे। थैंक यू, जय हिंद।